हे गाईज, वेलकम टू देव भूमी करियर पॉन्तों देखे, बिलिटिक्स कुमाओं गलवाल भाग 5 है दोस्तों आज देखे, लास्ट भाग में मैंने आपको बताये था किस प्रकार 877 की करांति का उत्राखंड में प्रभाव रहा उससे जोड़ है सभी महत्वपूंग तथ्यों को देखा था हमने उस टॉपिक में देखे, आपको पता है, हैंडरी रैमजे के बाद जितने भी कमिस्नर हुए उनसे संबंदी तथ्यों को आज समिट कर लाया हूँ इस टॉपिक में जो के काफी बेनिफिशल होंगे आपके अपकमिंग एक्जाम के लिए देखे दोस्तों, आज के इस टॉपिक में हम किलियर करेंगे सबसे पहले हैंडरी रैमजे के बाद कौन-कौन से कुमाओ के कमिस्नर आये थे गलवाल कमिस्नरी की स्थापना कभ हुई और साथी जो नेक्स पार्ट आएंगे वहां पर आब हम देखेंगे बिटिस ने जो यहां पर अनेक प्रकार की नीतियां थी बंदोबस्त थे उन से संबंदी तत्यों को जानेंगे नियाइक ब्योस्ता कैसी बनाई उन्होंने और इसके साथ भूरा जिस्व में क्या-क्या सुधार किये थे जल नियम आये थे उसके साथ वन नीतियां आये थी इनके बारे में फिर नेक्स जो पार आएंगे वहां पर चल्चाओगे आज कमिस्नरों का पूरा यहां पर किलियर करेंगे ठीक है तो चले सुरू करते हैं च अगे बगते हां भाग 5 में जैसा कि मैंने आपको देखे भाग 4 में बोला था अठासो सत्ताओं की क्राउन अधीनियम आया नेक्स यह ठीक है और अठाओं के अधीनियम के तहत क्या हुआ कंपानी का सासन खतम हो गया भारत से और सिधे बिटेन के अंडर आ गया था भारत वहीं से लीड होने लगा तो महारानी विक्टोरिया जो थी उस समय वह सामराग्य गोसित कर दी गई थी तो इसके बाद आपको पता है दोस्तों जब 815 में कुमाउजनपत की स्थाफना होई थी तो उस समय कुमाउजनपत को non-regulating act के तहत रखा गया था या area के तहत रखा गय थी उसके बाद देखे समिक्षा होई और न्याइक समिक्षा के लिए देखे 1879 में सबसे पहली बार हैंडरी रैमजे के टाइम पर ही न्याइक समिक्षा के लिए एक व्यक्ति आया था 1869 में ठीक है जिसका नाम था पी वैली तो पी वैली को यहाँ पे भेजा बिल्टिसस बोला कि जाइए कुमाओ गलवाल छेत्रों में जाइए देखे वहाँ पे जो सिस्टम चला हो कैसा चला है तो पी वैली ने बोला कि अब इस एरिया को नॉन रेगुलेटिंग एरिया नहीं रखना चाहिए इसको अब जैसे संयुक्त प्रांत हो गई या अन्य जो प्रांत जो वहाँ पे नियम कानून थे वही कानूनों को लागू कर दें ऐसा इस समिक्षा में बोला था पी वैली ने तो नियाएक समिक्षा है तू पी वैली नामक अधिकारी कानून समिक्षा है तू कब आया था कुमाओ जनपद में तो यह 1869 में था एक की पॉइंट यहां पर अपका ठीक है उसने क्या बोला किस व्यक्ति ने कुमाओ जनपद से नॉन रेगुलेटिंग एक्ट को या एरिया को खत्म करने की समिक्षा की ती तो यह हो जाएगा पी वैली ठीक है तो पी वैली के बाद क्या हुआ इसकी समिक्षा गई उपर उसके बाद 1874 में यह अधि पा रहे हैं ठीक है इसका नाम था अधिसूचित जिला अधिनियम सेड्यूल डिश्ट्रिक एक्ट 1874 में आया और इनको लागू कर दिया गया फिर कुमाओ जनपद में या कुमाओ कमिसनरी के अंतरगत इसके बाद इन नियमों को बोला गया संशिप्त भासा में कुमाओ र दिया गया ठीक है तो अधिसूचित जिला अधिनियम कब आया था 1874 में आया था इनी को कुमाओ रूल्स भी कहा जाते दोस्तों ठीक है अब बात करते हैं कमिस्नरों के जैसा कि हम पगल चुके थे छटा कमिस्नर था हैंडरी रैम्जे किंग अप कुमाओ जिसको कहा जाता ह लोकल एरिया की लोग उसको राम जी साहब कहते थे बहुत ही नेक दिल अच्छा था जिसने उसकी तारीप की जो उसकी बातों में आता था जो इसकी बातों का सपोर्ट करता था उसको अच्छे-च्छे पधासीन पदों पर पहुचाया उसने अच्छे-च्छे मोगा नहीं छोड़ना चाहते थे वहाल मोगा ही रहना चाहते थे लेकिन जबर्दस्ति उनको वहां से ले जाया गया ठीका उनका बंगला भी बेज दिया उनके पुत्रों ने और उनको ले गए अपने साथ इसके बाद दिखे कुमाओ कमिशनर के रूप में आया साथवा कमि बनकर आया दोस्तों और इसके टाइम पे एक महतोपूर्ण घटना हुई गड़वाल राइफल्स की स्तापना हुई कोशियन निकल कर आ सकता है आगा में परिक्षाओं में जब गड़वाल राइफल्स की स्तापना हुई ततकालीन कुमाओ कमिशनर कौन था तो आपको पता था आठासो 102 में एक اور नया जन्पत बनाया गया कुमाओ कमिशनरी के अंतरगत ठीक है अठासो 111 अठासो 112 में सामिल हुआ था तराई जिला उसको फिर से प्रथक कर दिया गया ठीक है यानि कि 800 बयाने में तराई जिला फिर से प्रथक हो गया अब कितने जिले है फिर यहाँ पे अब कुमाओ कमिस्णरी में कितने जिले हो गए यहाँ पे कुमाओ कमिस्णरी में अब तीन जिले हो गए फ तो H.E.G. Ross 885 से 887 तक इसने सासन किया, इसके समय में एक और राष्टिय महत्वपूर्ण गटना गटी, 885 में पहली बार अखिल भारतिय लेवल का एक संगठन बना जिसको हम जानते हैं आज राष्टिय कॉंग्रेस के नाम से ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट बन इसके बाद हम विस्तार में जो अगले भाग आएंगे, वहाँ पर विस्तार में हम देखेंगे, बिल्टी सच की जितने भी यहाँ पर कारे रहे, उनको उनकी समिक्षय करेंगे, तो जिब फिर नवा कमिशनर बनके आया है दोस्तो, J.R.Greek, 888 से 889 तक इसका सासन दा, और लाए गए थी, 889 में, देखें दोस्तो, 877 में भारत में, 877 में करांती हुई थी, इसके बाद Lord Canning ने बोला, जितने भी भारती हो समें थे, उनके लिए लाइसेंस नीती लागू की थी, 888 में, अगर भारत का कुश्यन बनता है कि भारत में लाइसेंस नीती कब आई थी, तो 888 में आई थी, लेकिन उत्राखंड में कब आई थी, 889 में, क्यों आई थी, इसका रीजन में बता चुका हूँ पूर्व वीडियो में, अगर नहीं पता फिर बता देता हूँ, देखें, 888 में Canning ने एक पत्र लिखा था रेमजे को, कि कुमाओ छेतर के जितने भी लो नहीं हो पाया था, लाइसेंस नीती कुमाओ और गरवाल छेतर में, या कुमाओ कमिस्नरी में में बोलो, लेकिन बाद में देखें, केवल लाइसेंस नीती के बाहने किसके पास कितने हतियार हैं, प्रिटिसस जानना चाते थे, उन्हें तो भई धना, क्या बता फिर से ऐसी अगर सब के पास हतियार होंगे, तो हमें रिस्क हो सकता है, तो इसलिए उन्होंने सभी का वेरिफिकेशन करवाने के बाने, देखने के बाने किसके पास कितने हतियार हैं, तो आप लाइसेंस बनाना पड़ेगा इसके बास हतियार हैं, ऐसी नीती निकाल दी, तो बहुत से चीँ संकलते हैं तो इसके बाद दसवय कमिशनर के रूप में आते हैं दोस्तों जी अर्सकिन ये भी महत्वपुञ की टाइम पे पर तो प्रसासनी के इतियास के संवर्भ में हम देखें तो नैनिताल जनपत का गठन होता है इनके टाइम पर 291 में और तराइस जनपत क्या हो जाता है प्रथक हो जाता है तो सिंप्ली आपको याद रखना होगा जब कुमाओ कमिशनरी के अंतरगत नैनिताल को प्रथक जिले के रूप में गठित किया गया उसमें कुमाओ कमिशनर कौन था ततकालीन तो उसमें था जी ए अर्सकिन ठीक है ध्यान रखेंगे नेक्स जो आते हैं दोस्तों फिर आते हैं डिटी रॉबर्स 11 में कमिशनर की रूप में तो डिटी रॉबर्स की बात करूँ कारेकाल 892 से चरा हो गया था लेकिन बाद में जब रेलवे लाइन आने लगी यहां पर तो कई जंगलों का दोहन भी हो था जंगलों को अंदा धुंद काटा गया रेलवे के स्लीपर बनाने के लिए अन्या उप्योग के लिए ठीक है तो वन निती इसलिए भारत सरकार ने जारी की थी उसमे स्तापना में महतोपूर्ण भूमिका निपा थी डॉक्टर लिंगार्ड ने ठीक है यह भी पूछा जाता है कई बार कोश्यन बना है मुक्तेश्वल नैनी ताल में कभ स्तापना हो थी भारतिय पसवानों संधान संस्तान की तो 1893 में हो थी इस समय ततकालिन जो कुमाओ कमि प्रतक कमाओ के मांग की गय तो 1897 में यह प्रस्ताव रखा गया था महारानी विक्टोरिया की समक्ष्य है विक्टोरिया ने देखे अपनी डाल जूबली मनाय थी चास वर्ट स कम्प्लीट किये थे अपने सासन के 1897 में, इसलिए तो कीरति शाह ने टीहरी में घंटा-घर का निर्माण भी करवाय था, डायमेंड जूबली के उपलक्ष में, ये कई बार कोषिचन बन चुका है, कि डायमेंड जूबली के उपलक्ष में, किस ने घंटा-घर बनाया था टीहरी में, 1897 में, तो यह बनाया था कीर्थिसान है, और इसी टाइम पे दोस्तो, 897 में, उत्राखंडी के जो प्रमुक राजनेता थे, उन्होंने प्रपोजल दिया विक्टोरिया जी को, कि जैसे सम्यूक तो प्रांत है, या जो अन्य बृतिस प्रांत है, वैसे हमें भी, हमें भी जो परवतिय राज्य है, इस परवतिय राज्य को कुमाउप्रांत के नाम से एक अलग प्रांत बना दीजिया, प्लीज, ऐसा बोला गया यहां पे, ठीक है, तो बहुत महत्तोपुण वर्स है, कौन है कमिशनर, ई, ई, ग्रेज है यहां पे, इसके बाद तेरवे कमिशनर के रूप में आते हैं, आर, ई, हैंबलिन, जिनका कारेकाल है, 1899-2, 1902, तो इनके टाइम पर देखें, नैनिताल जेल की स्तापना होती है, देखें दोस्तों, अलमोगा जेल की स्तापना 816 है, काफी लोगों के कमेंड आये थे कि अलग बुक्स में अलग द व्याद रखेंगे, ऐसे ही नैनिताल में जेल बनी थी 1902-1903 के टाइम पर, और उसमें कमिशनर कौन था, आर, ई, हैंबलिन, ठीक है, और इसी के साथ गड़वाल में एक महत्तों यूनियन बनता है, उसमें गड़वाल यूनियन, ठीक है, तारदत गैरोला जी थे, उसके सा साथ त्री मूर्ती थे, उसमें गड़वाल यूनियन की स्ताफना देराधून में होई थी 1901 में, तरी मूर्ती थे, उसमें तारदत गैरोला जी, विस्वांबरत चन्दोला जी और चंदरमोहन रतोगल जी, इनके प्रियासों से पहला देखे गड़वाल यूनियन की पे डिबेटिंग कलब बन चुका था, 1871 में पहला न्यूजपेपर भी आगे था, विलियम मूर के प्रियासों से अलमुग अखबार, लेकिन गड़वाल में गड़वाल उनियन की इस्ताफना होती है, यहीं से गड़वाल में कहिने के विचार धाराओं का प्रवाह सुरू ह होता है, नैशनलिज्म का प्रवाह सुरू होता है, और जातिये सबाओं की भी शुरुवात होती है, जो कि मैं पूर्व के कोर्स में दे चुका हूँ आपको उत्राखंड में जन जागरंग, गड़वाल में जन जागरंग, एक प्लेलिस्ट है, उत्राखंड का इतिहास प् ठीक है, सभी कुली उतार, अभी हाल में कुली बरदायस पूछा गया था, बरदायस में यह होता था कि ग्रामिंगों को फिरी में भाजी, तरकारी, रासन वगेरा देना पड़ता था, जो भी संबंदित अधिकारी उनके गाउं में आता था, तो आप जरूर देखिएगा एक बार, ठीक है, तो गरवाल उनियन की स्थापना होई हैंबलीन की डाइम पे, और सबसे महत्तो पूंड एक और पॉइंट, देरादुन में रेल आ गई भाई, ठीक है, जैसा कि आपको पता है, जो अमारी कार्ड गुदाम में रेल आय थी, वो हेंडरी रैम जी के टाइम पर पहुंच गे थी, 1884 में, ठीक है, 1884 में पहुंच गे थी, और देरादुन में रेल पहुंची, 1900 में, ठीक है, ध्यान देरादुन में रेल पहुंचने का तातकाली कारण क्या था, कोश्यन बन सकता है, तो तातकाली कारण था देरादुन में रेल लाइन बनने का, शुरुआ दार्जलिंग से हुए थी पश्चिम मंगाल से सबसे पहले वहाँ पे लगाया बिल्टी ससने सही अन्परे लेकिन इसके बाद मसूरी में ले गए भट्टा भाल में ग्लोगी जल्विदूत परियोजना बनी 1906 से शुरू हो गया थी तो तो अब ग्लोगी परियोजना बनने के लिए पहले बहुत जादा महां पे मैं अपरिडिंग होती है उसके बाद खुदाई वगएड़ा होती है लेगिन फिर पार्ट्स तो चाहिए ना हैवी सही अन्तर जो होते हैं वह तो चाहिए हैवी मसीनरी तो उस मसीनरी को कैसे लाया जाए बिल्टी स 1903 से 1905 इनके टाइम की महत्वपुल गटना गरवाली समाचार ठीक है गरवाल का सबसे पहला तो गरवाल समाचार था लेकिन सबसे ससक्त समाचार पत्र बनके जो उबरा गरवाली समाच में या पूरे कुमाओ चेतरी में बोल सकते हैं वो था गरवाली समाचार ठीक है 1905 मे इसके बाद पंदरलवे कमिशनर की रूप में आते हैं J.S. Campovel 1906 से लेकर 1914 तक इनका कारिकाल ला दोस्तों Campovel के टाइम पर देखे बहुत सी अब उत्राघण में कहिने के राष्टिया आंदोलनों का प्रवाह सुरू हो चुका था Campovel के आने तक ठीक है अब कुली बेगार प्रथा को कम करने के लिए एक कुपाई सूजा था एक व्यक्ति थे उसमें करवाल में जोध सियनेगी जो सियनेगी ने सोचा यार भाई कुलीयों को कुछ नहीं मिलता बेगार बहुस्ता बनी आई है इससे अचा क्योंने एक एजनसी बनाते हैं को थोगा फंडिंग करते हैं थोगा डॉनेशन करते हैं और उसी मैसे कुलीयों की जिनकी भी डूटी लगेगी कुछ न कुछ उनको रोजाना मेहनत आना दे दिया जाएगा ठीक है यह अनुकूल है भागवानी के लिए तो इसलिए कुमाओ गवर्मेंट गार्डन की भी इस्ताफना होई थी 1909 में कैम्पवल के टाइम पे और गलोगी पर्योजना मैं आपको बता चुका हूं 1890 से सुरू हुआ काम 1906 साथ में गलोगी पर्योजना से उत्पादन सुरू हो गया था दोस्तों ठीक है ध्यान केंगे क्रियासी लोग थी योजना 1906 साथ में ठीक है भट्टा भाल मसूरी में आई है तो यह कैम्पवल के टाइम के कुछ महत्तोपन गटना है और भी गटना है जैसे मैं बात करू जैसे ही आधुनी क्यूग वाले युवा हैं वो ऐसा question paper set करते हैं कि वो आपका check करते हैं कि आपने चीजों को कितना connect किया है आप चीजों को उपर-उपर से पढ़ते हैं या गहराई में जाकर गोते लगाकर हीरा मोती लाने की भाती study करते हैं तो ऐसा check करते हूँ ठीक है अब ये तो सभी को याद हो जाएगा फैक्ट भी याद हो जाएंगे कुमाओ government garden की स्थापना 1909 में हुई ततकालीन commissioner कौन था ऐसे question बन जाएगा तो camp well है आपको याद रखना है घ्लोगी पर्योजना इसके टाइम पर होई अलमोगा में home rule league की स्थापना इसके टाइम पर ह अलमोगा Congress की स्थापना इसके टाइम पर होई ठीक है तो यह महत्वपुण कुछ गटना है camp well के टाइम की इसके बाद next जो commissioner आते हैं फिर आते हैं परसी विंडम बहुत महत्वपुण नाम है इसके समय पे एक गैती आसी गटना गटी थी पूरे उत्राखंड में जिसको हम जानते हैं आज का ही दिन था दोस्तों मकर संक्रांती का दिन था आज का ही दिन था कुली बेगार प्रथा का अंतु हुआ था उत्राखंड में ठीक है तो परसी विंडम के टाइम पर ही उत्राखंड में एक कुपर था कुली बेगार प्रथा समापत हुई थी मकर संक्रांत के दिन 1921 में बागेश्वर जन्पत जन्पत नी बोलेंगे बागेश्वर जन्पत में इस्तल था कुमाव जन्पत काई वहाँ पे सर्यू नर्दी के तठ पर ठीक है देखिए बद्री रत पांडे जी ने इस आंदोलन को लीट किया था और यह आंदोलन पूर तहा किस पे था असायोग आंदोलन की तर्ज पे था एक और महतोफुण पॉइंट दे रहा हूं है यहाँ पर आपको उत्राखंड का कौन सा आंदोलन असायोग आंदोलन की तर्ज पर था तो यह कुली विगार आंदोलन था दोस्तों इसी टाइम परसी विंडम के टाइम पे देखिए कु अगरा जो भी जल नियम थे वो बनाय गए उसके बाद फोरेष्ट जो नियमा वली थी या वन नीतियां थी वो भी लाए वन आंदोलन हुए 1921 के आसपास बहुत से वन आंदोलन इसके टाइम पर विंडम के टाइम पर तो विंडम का जो कारकाल दोस्तों यहां निगल के आ या आंदोलनों से जिसकी जिन्दगी अभी भूत रही थी उसमें या घिरी वही रही थी ठीक है सरवाधिक जो जना आंदोलन होए थे किस कमिस्णर के टाइम पर होए थे कोशन ऐसे बनेगा थोगा दिमाग वहाँ पर यूज करना आपने वहाँ पर आंसर आपको आना कमेटी यह हम डिसकस करेंगे जब मैं विस्त्री तभी आगे प्रसासनिक नीतियां और जो अन्ने वन अंदोलन होए इनके बारे में वीडियो दूँगा आपको ब्रिटीस कुमाओं गलवाल के अंतरगत ठीक है लेकिन सिंप्ली आप फैक्ट याद रखे फोरेस्ट पी विंडम के टाइम पे ठीक है और कुली बेकार प्रथा समाप्त हूए थी 1921 में और जैसा कि मैं आपको बता चुगाँ कुली एजनसी जो की जेस कैंप वेल के टाइम पे बनी यह कुली एजनसी की भी समापती हो गई 1923 में ठीक है ध्यान रखेंगे 1923 में कुली एजनसी को भी समाप्त कर दिया गया उत्रा कंट से क्यों कुली बेगार प्रता समाप्त हो गए तो फिर कुली एजनसी की क्या हो सकता है है यह और पर से विंदम के काफी सयनिकों ने प्रती भाग किया पर हम विश्व युद्ध से ही दो महानायकों को हम आमिसा याद रखेंगे अपनी जीवन में जानते हैं हम दर्बान सियनिगी और गबर सियनिगी जिनको सर्वोच बिटिस सयनिक सम्वान मिला था विक्टोरिया क्रोस ठीक है यह प्रसी खालांकी लेकिन ठोगा समयोग हम जोगर सकते हैं इस तरफ से रवाई कांड आपको पता है मैं आंदोलन कर रहे थे सभी जो ग्रामिल लोग थे वन कानुनों के विरोध में जनसबा हो रही थी तो वहां पर नाम है चक्रधर जुयाल ठीक है तो चक्रधरव्याल क्या करता ह भील्ड पर निहत्ती भील्ड पर गोलिया चलवा देता है सेम लाइक जल्या वाला बाग जो कांड हुआ तो भील्ड में काफी लोग वहां पर क्या हो जाते हैं सहीद हो जाते हैं दोस्तों 30 महीं 1930 का ये दिन था ठीक है तिलाली मैदान में हुआ था यह यमना तट पर याद कोशन अब नहीं बनेंगे नए कोशन हों के इजाब से मैं बना रहा हूं यहां पर स्क्रीज को कि रवाई कांड जब घटी दुआ था उसमें एक तत्कालिंग कुमाओं कमिशनर कौन था ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो आपने याद रखना है क्योंकि की घटना थी है और जब कुमाओं कमिशनर ही पूची जाएगी इसी के साथ यहां पर कनेक्शन करके रवाई कांड के समय 1930 में जो कुमाओं कमिशनर था ठीक है ध्यान केंगे और इसी के साथ एक महत्वपन और घटनावी इस टाइप के टाइम पे मातमा गांदी जी का कुमाओं दौरा सुरू गांदी जी आ गई कुमाओं दौर पे कौसानी गई अनासक्ति योगती का लिखा बहुत सी घटनाएं उनके बारे में डिसकस करते हैं इससे पहले हम जानेंगे दोस्तों गांदी जी सर्वप्रतम उत्राखंड में कब पधार थे कई लोगों कई डाउट रहता है तो सबसे पहले मैं बात करूँ गांदी जी उत्राखंड में पधार थे 1915 में जब गांदी जी अफ्रिका से वापस आये दोस्तों उसके बाद तुरं तो उन्होंने हरिद्वार की यात्रा की थी ध्यान अगेंगे 1915 में वो हरिद्वार आये इसके बाद अगले एर 1916 में कुम्बु मेला चल ला था दोस्तों तो कुम्बु मेले के टाइम पर फिल से गांदी जी हरिद्वार आये और इस बार नोंने देहरादुन की भी यात्रा की थी तो देहरादुन आये 1916 में 1915 में उत्राखंड हरिद्वार तक ही आये रिसी केस वगरा तक गए थे गांदी जी ठीक है हमें इतिहासिक जो हमारी पुस्तक है इतिहास की पुस्तक है वहां से सोर्स मिलते हैं इसके बाद 1916 में वो देहरादुन तक गए थे ध्यान लगेंगे 16 के बाद गांदी जी का सिधे आगमन होता है कुमाओ छेत्र में अभी गड़वाल ही गई है क्वेश्चन ऐसे भी निकलके आए गड़वाल में कब आये थे कुमाओ का क्वेश्चन कई बार बन चुका है लेकिन गड़वाल का क्वेश्चन देखिए आपको याद उनाचे 15 जोल है ठीक है तो 1929 में गांदी जी ने कुमाओ का द्वरा सुरु किया घ्या गांदी जी आए अलमोडा पहुँचे गांदी जी सबसे पहले जून 1929 में तो अलमोडा पहुँचते ही दोस्तों गांदी जी से जूड़े होए कुछ महतलबर पोइंट है सबसे पहले इससानद गांदी जी ने अन से भी भेट वारता के गांदी जी में गांदी though बारत इन का प्रवास किया, प्रवास के दोरान गांधी जी ने एक पुस्तक लिखी, अनासक्ती योग, ठीक है, टीका लिखा था, खाली एक टीका था, टाइटल था, अनासक्ती योग, पुस्तक के अंदर का, ठीक है, तो ये लिखा गांधी जी ने, ठीक है, कौसानी में उन पूंगे दोस्तों तीक है उसके बाद गांधी जी बागेश्व़ भी गये थे ध्यान दखेंगे 1929 में ही बागेश्वण गए थे गांधी जी बागेश्वर में उन्होंने मंदिल की एक मंदिल का उत्खाधारिन भी कह था जिसको नखेंगे इसके बाद नेक्स जो यह राते हैं पर पेसावर कांड घटी दोता है फिर फिर और गांदी जी से मुलाकात होते हैं चंदर सिंग गड़वाली की और एक डायलोग बहुत फेवरेट है जो कि मैंने उत्राघंड जी के ओनलाइनर में भी आपको करवाया है गांदी पैनों बोला काफ़ी लोगों ने बोला गांदी जी ने भी बोला तो चंदर सिंग गड़वाली ने बोला वहां पर भ्यंगे कस्ते हों ठीक है मैं तोपी पहनुगा लेकिन इस बूग्य के हाथ से पहनूँगा ठीक है इस करना था भी डायलोग की फेमस हुआ था तो में स्टबस आते हैं 1931 से 1933 तक और देखिए एक और महत्तोपूंग यहां पर पॉइंट रहे गया मापकी जिगा एंसे इस टाइप के टाइम पर एक महत्तोपूंग कानून आया था नायक बालीका रक्ष्या कानून 1929 में देखिए नायक जाती क्या थी मैं आपको बता चुका वहां पर आपको मिल जाएगा आप देखना उसमें simply कुमाओं का चंद वन्स ठीक है तो वहां पर आपको नायक जो जाती थी उसकी उत्पत्ति कैसे हुए देखिए भारती चंद नामक एक राजा था चंद वन्स में तो भारती चंद ने डोटी पर अटेक किया था सबसे प अमंद बन गए थे ठीक है और इनी संबंदों के फलसरों जो पुत्र या पुत्री पैदा होए इनको नायक जाती में रखा गया ठीक है इनका कोई वजूद नहीं था और बाद में बोला जाता है कि इनका नायक जाती के लोगों का जो especially उसमें प्रोफेशन बन चुका था प्रोश्टिट्यूशन का ये काम करते थे काफी ज़्यदा इसका काफी ज़्यदा विरोध किया था बदरिदध पांडे जी ने भी उन्होंने अपनी पुस्तक कुमाओं के इतियास में भी इसका वर्ण किया है कि नायक जाती के जो लोग थे वो मुक्य तहा आप उसके साथ कुछ गलत करते हैं या अठार साल से कम की लड़की प्रोस्टिट्यूशन का काम करती है तो कि ये एक क्या होगा दंडनी अपराद होगा ठीक है तो ये बाली का कानून आया था 1929 में ध्यान लखेंगे उसमें कौन था कुमाओं कमिस्णर कुमाओं कमिस्ण यह और महत्तब को घटना होगी थी पेसावर कांड यह भी याद रखेंगे आप ठीक है तो जब पेसावर कांड घटित हुआ था उसमें कुमाओं कमिस्णर क्वां तो यह भी एंसी स्टाइफ ही था उसमें ठीक है पेसावर कांड आपको पताए 23प्राल 1930 को घटित हुआ देखें वील चंत्र से गड़वाली जो थे गड़वाल दो बटा अठार लेजी मैंट में थे तो उनकी पोस्टिंग होई थी उसमें किस्सा खानी एक मार्केट था उसमें ठीक है अफगानिस्तान की बात है पूरी तो यहां पर पेसावर में उनकी ड्यूटी लगी थी ठीक ह कर रहे हैं अंदोलन कर रहे हैं लेकिन वहां पर चंत्र सिंह गड़वाली ने अपने रेजीमेंट के सभी सांतियों से बोला कि कोई भी फायर नहीं करेगा ठीक है तो इस गड़वाल में या संपूंग भारत में गड़वाल दिवस भी मनाया गया था इस आवसर पर गांद पर चंत्र सिंह भंडारी दिया है दोस्तों काफी लोगों का डाउट है कि नेगी दिया है बहुत जगबे लेकिन अधिकांज में भंडारी भी दिया हुआ है और UK SSSC में पूर्व में एक क्वेशन पूछा गया एक बार तो पूर्व में भंडारी यहां पे सही आंसर मानन हुआ है तो आपको भंडारी के साथ ही जाना चाहिए तो यह हो गया पेशावर कांड भी गटित इसके बाद गोयंजी आये 1933 से 35 ऐसी कोई महत्वपुल घटना आये नि फिर आये थे AW Ibertson ठीके यह वही इबरसन है जिन्होंने अंतियम भूमी बंदवस्त किया था उत्रा कमिशनर तो बाद में बने न 1935 से लेकर 1949 उससे पूर्व भी तो कुछ प्रसासनी कार्यों में रहे होंगे प्रमोशन के बाद इतो कमिशनर तक पहुँचे होंगे तो 1928 मजब इबरसन जो था उस हायक के रूप में कार्य रत था तो इसके टाइम पे कुमाओं गड़वाल क अंतीम भूमी बंदोबस्त हुआ तो 1924 में हुआ था सासक कौन थे उसमें नरेंद्रिसा ध्यान रखेंगे तो अब इबरसन के टाइम पर देखे गाधी आश्रम इस्ताफित होता है 1937 चनोदा अलमोगा में ठीक है सांतिलाल प्रिवेदी के प्रियासों से यह महत्तव पू जब गाधी आश्रम की उत्राखन में स्थाफना हुए थी उसमें कुमाओ कमिश्णर कौन तततकाली ऐसे कोश्यन जो बन सकते हैं उनके लिए मैं यहां पर सभी महत्तव पूइंट्स को आपस में जोग रहा हूं ठीक है ध्यान लखेंगे इसके बाद 21 कमिश्णर की रूप को ने भरपूर सही हो किया तो बिटिस सेना की या मित्र राष्टे की सेना में थी उसमें यह ध्यान लखेंगे उसके बाद 22 कमिश्णर की रूप में आते हैं कुमाओ कमिश्णरी में टीजेसी एक्टन ठीक है टीजेसी एक्टन का कार्यकाल लाव 1941 से 1943 तक दोस्तों और इस पॉइंट है तो अलमोडा में है सल्ट तो इसके गटना होई थी एक्टन की टाइम पर इसके बाद 22 कमिश्णर की रूप में आते हैं को थे केल में हता 1947 से 48 तक ठीक है ध्यान दखेंगे और केल में हता देखे एक मातर यहां पर भारतिया अब आपको कमिश्णर यहां पर नाम दिखा है तो जैसे देखे देश स्वतंत्र हुआ तो कुमाओ कमिश्णरी भी क्या हो गई स्वतंत्र हो गई दोस्तों ठीक है और संयुक्त प्रांत का एक जनपत बना दिया गया ध्यान दिखेंगे कुमाओ कमिश्णरी भी स्वतंत्र हो गई यानि कि कुमाओ कमिश्णरी में जो समय जनपत थे कौन-कौन से एक तो नैनिताल था एक अलमोडा था और गरवाल जनपत था यह तीन जनपत कहां पर सामिल हो फिर संयुक्त प्रांत के जनपत बन गई है ठीक है और एक रियास्त अभी भी अमारी चली रही है 1940 में फिर टीरी रियास्त वह आगे जाके विला होगा अगले साल 1949 में ठीक है तो यह याद रखना है केल मेहता कोश्ण ही भी बन सकता है कि 1947 में आजादी के बाद जो पहला क कुमाओ कमिशनर बनाओ कौन बना ठीक है तो आजादी के बाद पहला भारतिय कुमाओ कमिशनर कौन बना था पहला भारतिय था जो वो केल मेहता जीत है ठीक है अब बात करते देखे दोस्तों वर्तिमान समय की तो वर्तिमान समय में भी आपको पता है आज गरवाल कमिशनर क्माव कमिश्णरी की स्थापना कर व provक्रण कोई थी मलें ती ती 849 में दियान केंगे क्योंकि 815 में मैं आपको मताव चुकото को माधित कि स्थापना उति ये किस्तापना था ये कमिश्णरी और फरुरकाबाद के अधिन था दोस्ते में 198 1849 में कुमाओ कमिशनरी सोतंत्र की गई और गड़वाल कमिशनरी की में बात करें तो इसकी स्ताफना हुई थी 1979 में यानि कि आजादी के बहुत बात गड़वाल कमिशनरी की या गड़वाल मंडल की स्ताफना हुई ठीक है सबसे प्राचीन जो कमिशनरी हो कुमाओ कमिशनरी अब वर्तमान समय की बात करते हैं तो कुमाओ कमिस्नरी के देखे आज भी देखे उत्राकरण में कुमाओ कमिस्नरी और गरवाल कमिस्नरी काम करते हैं कुमाओ कमिस्नरी के अंतरगत 6 जनपद हैं और गरवाल कमिस्नरी के अंतरगत 7 जनपद हैं वर्तमान में कुमाओ कमिस्णरी के जो अध्यक्ष है या कमिस्णर है बोल सकते हैं वो आई-एस राजीव रोतेला जी है और गरवाल कमिस्णरी के वर्तमान जो कमिस्णर है वो है आई-एस रविनात रमन तीक है गरवाल कमिस्णरी का मुख्याले पौगल गरवाल में है जब अगले जो भाग आएंगे वहाँ पर हम देखेंगे बिटिस कुमाओ गड़वाल के दोरान जो यहां पर भू राजश्व जो भू राजश्व संबंदी सुधार हुए थे या उसके साथ जो भी हमारे जंगलाद नीतिया आई थी या हमारी जल नीतिया बनी ती कर नीतिया बन यहां पर बने के लिए तो आप लोगों का सायोग आपेख्चित हैं मतलब यह कि मुझे व्यूज चाहिए लाइक चाहिए चाहिए सेयर चाहिए सयोग अपेख्चित तेसे मतलब है कि मैं इतनी मेहनत करके ये टॉपिक बना रहा हूँ तो इस टॉपिक को पढ़कर आप सफलता को अचीव करें वही मेरे लिए satisfaction है दोस्तो उस दिन मैं संतुष टूँगा जब ये कोर्स आपके लिए सत पृतिशत काम आएगा अगर अच्छे से आप इसको पढ कंट